Welcome back to my YouTube channel. आप लोग का स्वागत है मेरे चैनल में। तो यहाँ पर हम लोग BSPHCL की जो अपकमिंग वैकेंसीज आने वाली है, दो तीन महीना के अंदर वैकेंसीज आ जाएगी आईटीआई वाले स्टूडेंट के लिए और भी वेरियस पोस्ट के लिए आएगी। पहले हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं सिर्फ आईटीआई वाले स्टूडेंट के लिए, जो कि आगामी एग्ज़ाम हो, होगा, ठीक है, जो कि टेक्निकल आप लोग का पचास क्वेश्चन पूछता है, जो कि आप लोग को करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो आप लोग अभी से ही तैयारी करोगे तो आगे जाके आपको प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। अगर आप लोग थ्योरी पढ़ चुके हैं तो क्वेश्चन कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप लोग को सिर्फ क्वेश्चन ही करना है तो कर भी सकते हो आप लोग, ठीक है। ये क्वेश्चन जो आप लोग का दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार बीस जो आप लोग का एग्ज़ाम हुआ है वो वो है प्रीवियस ईयर का, यानी अभी ऑल इंडिया जो भी एग्ज़ाम यूपीपीसीएल, इसरो का, टीओ का, ये सब जितना भी एग्ज़ाम हुआ इसका हम लोग क्वेश्चन करने वाले हैं। बाकी दो हज़ार सत्रह बल अब सोलह ये सब का क्वेश्चन हम लोग बाद में करेंगे, बट अभी जो रिसेंट एग्ज़ाम हुआ उसका पैटर्न कैसा एग्ज़ाम है, कैसा क्वेश्चन है, ये सब हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। पहले तो हम लोग इसको देखेंगे कि फर्स्ट में क्या बता रहा है कि पहला है विद्युत आघात के पश्चात सबसे पहले क्या किया जाना चाहिए। ये आप लोग का यूपीपीसीएल टीजी टू में सत्ताईस मार्च दो हज़ार इक्कीस को शिफ्ट टू में पूछा गया था, जो कि आप लोग का लेटेस्ट एग्ज़ाम हुआ है। इसमें आप लोग का पहला आप लोग का आंसर दिया गया है कृत्रिम श्वसन देना चाहिए। बी में दिया है जिस विद्युत स्रोत से संपर्क छूटे या सुनिश्चित करना चाहिए, यानी जो बिजली पकड़ा है वो छूट गया है कि नहीं वो कंफर्म करना चाहिए, ठीक है। सी में डॉक्टर को सूचना देना चाहिए और डी देखना चाहिए कि सांस चल रही है या नहीं। आप लोग का आंसर जो होगा वो आप लोग का अभी तक आज दूसरी बात, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आप लोग व्हाट्सएप ग्रुप में भी ज्वाइन हो जाइएगा, टेलीग्राम में भी। तो फर्स्ट का आंसर जो होने वाला है वो आप लोग का बी होगा, जिस विद्युत स्रोत से संपर्क छूटे हैं या सुन मतलब छूटा है कि नहीं सुनिश्चित करना चाहिए बिजली से, ठीक है। तो ये आप लोग का राइट आंसर जो होगा वो आप लोग का बी होगा, ठीक है। बाद में आप लोग को ये सब देखना होता है, श्वसन दे, देना है कि श्वसन चल रहा, सांस चल रहा है, डॉक्टर को बुलाना है। पहले आप लोग को ये बिजली से छुटकारा पाना है, उस इंसान को छुट छोड़ाइएगा तभी आप लोग अगला चीज़ काम कीजिएगा। तो ये आप लोग का राइट आंसर जो होगा वो आप लोग का बी आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करने वाले हैं। चलिए तो यहाँ पर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करने वाले हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, एक मिनट, तो यहाँ पर आप लोग का सेकंड क्वेश्चन बोल रहा है। सेकंड नंबर क्वेश्चन को देख सकते हो। यहाँ पर बोला गया है कि बिजली के कारण होने वाली दुर्घटना के मामले में कार्रवाई पहला कदम क्या है। ये आप लोग का एमपी में क्वेश्चन आया है एलए के लिए, आप लोग का पच्चीस फरवरी दो हज़ार सत्रह, कुछ कुछ क्वेश्चन पुराना भी है, ठीक है। ये आप लोग का आंसर आप लोग को देना है कि बिजली के कारण होने वाली जो जो दुर्घटना होती है उसकी कार्रवाई का पहला कदम क्या होती है। आंसर दिया गया है, बिजली के स्रोत में व्यक्ति को अलग करें, चोटों के लिए जांच करें, आवश्यक दवाओं का उपयोग करें या पुनः होश में ले लाने के लिए हृदय फुकफुकसिया चिकित्सा शुरू करें। यानी आप लोगों का जो होता है मेथड होता है चिकित्सा, तो उसमें आप लोग को करना पड़ेगा, ठीक है। तो श्वसन क्रिया होता है, ठीक है, माउथ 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 होता है, तो ये आप लोग का होगा। तो आप लोग का आंसर जो होने वाला वो आप लोग का बिजली के स्रोत से व्यक्ति को अलग करना होता है पहले नंबर। तो आप लोग का राइट जो आंसर होगा वो आप लोग का बी ए आंसर होगा, ठीक है। राइट आंसर आप लोग का क्या होने वाला है, ए आंसर होगा। चलिए तो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करने वाले हैं। इसका पीडीएफ अगर आप लोग चाहते हो तो पीडीएफ भी मिल जाएगा, आप लोग ले सकते हो व्हाट्सएप ग्रुप में, ठीक है। यहाँ पर सेकंड बोला गया है कि तीसरा क्वेश्चन है, बिजली का कदा काम करते समय निम्न में से किस पालना नहीं कर किया जाता है। यानी बिजली अगर आप लोग काम करते हो उस समय आप लोग किसका पालन पालन नहीं किया जाता है। पहला प्रमुख आप, आप, आपूर्ति बंद करना, गीले हाथे गीले हाथों से काम करना, अछूत उपकरण का प्रयोग करें या सक्रिय बिजली रहने वाले उपकरण की मरम्मत कभी ना करें। तो आप लोग का आंसर क्या होगा, तीसरा का आप लोग का राइट आंसर आप लोग का आंसर दीजिए, ठीक है। तो राइट आंसर आप लोग का होगा गीले हाथे से काम करना, ये पालना नहीं किया जाता है, ठीक है। तो राइट आंसर जो होगा वो आप लोग का बी आंसर हो जाएगा। तो चलिए हम लोग अब फोर्थ नंबर क्वेश्चन को करते हैं। यहाँ पर विद्युत सुरक्षा नियम के संदर्भ में निम्न से गलत कथन का चयन करें। यानी आप लोग का कथन जो है वो गलत आपको चयन करना है, ना कि सही करना है। ये आप लोग का 2021 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो राइट आंसर आप लोग बताना स्टार्ट करो। यहाँ पर राइट आंसर आप लोग का बता देते हैं, चार का आप लोग का यानी फोर का आप लोग का बी आंसर हो जाएगा, यानी आंसर होगा यानी आप लोग का एक मिनट, यानी आप लोग का समस्या निवारण के दौरान अनावृत चालक चालकों का को संपर्क करें, ठीक है। ये आंसर आप लोग का हो जाएगा। चलिए हम लोग फाइव नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। निम्नलिखित विकल्प में से उस निर्देश का चयन करें जो विद्युत अग्नि के संदर्भ में गलत है। यह आप लोग का फाइव नंबर 2021 का ही क्वेश्चन है। तो राइट आंसर आप लोग का ए आंसर होगा। राइट आंसर आप लोग का क्या होने वाला है, ए आंसर हो जाएगा। यानी कि जब आप भय संकेत सुन सुनने तो पंखे परिसंचारित एयर सर्कुलेटर बंद ना करें, ठीक है। तो ये आप लोग का होता है विद्युत अग्नि के संदर्भ में गलत होता है, ये आप लोग का आंसर ए होगा। चलिए हम लोग फाइव नंबर क्वेश्चन करेंगे। यहाँ पर फाइव नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, यहाँ बोल रहा है कि जब कोई व्यक्ति किसी उपकरण के विद्युतीय रूप से सजीवित भाग लाइव पार्ट को स्पर्श करता है, यानी जब चलता है, सजीव यानी चल रहा है लाइट, ठीक है, उसको अगर हाथ लगाता है यानी संपर्क करता है यानी टच करता है तो सोपनीय विभव यानी स्टेप पोटेंशियल डॉट डॉट होता क्या है। सिक्स का आप लोग का राइट आंसर जो होगा वो सी होगा, यानी विद्युत चलित और सजीव सतह पर चलने पर व्यक्ति के दो पैर के बीच का विभव, यानी आप लोग का राइट आंसर सी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर मनुष्य का शरीर इसलिए आघात यानी शॉक महसूस करता है क्योंकि शरीर से होकर डॉट डॉट का प्रवाह होता है। क्या प्रवाह होता है ये पूछा गया है। तो राइट आंसर आप लोग का सेवन का होगा डी, यानी धारा जो होता है वो महसूस किया जाता है आप लोग, ठीक है, तो प्रवाह होता है उसके बीच में, तो धारा आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। ये आप लोग का लेटेस्ट सब क्वेश्चन रहने वाला है जो करवा रहे हैं, ठीक है, तो उसके हिसाब से आप लोग तैयारी भी कर सकते हो। आठ का आंसर है यानी एट का आंसर है, निम्न में से कौन सा कारक विद्युत प्रघात की तीव्रता में सहायक होते हैं। तो राइट आंसर आप लोग का यहाँ पर दीजिए आप लोग, तो आंसर आप लोग का एट का आप लोग का डी आंसर हो जाएगा, यानी चार ही हो जाएगा, यानी कारक विद्युत आघात की तीव्रता को सहायता होती है, यानी शरीर प्रतिरोध, मौसम की स्थिति, धारा का परिमाण और संपर्क अवधि। यानी आप लोग का ये 2021 में क्वेश्चन पूछा तो गया है, बट ये प्रीवियस ईयर में भी क्वेश्चन पूछा गया है और भी एग्ज़ाम में, यानी आप लोग का 2016 में, 2017-18 में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो ये आप लोग ध्यान में रखना, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा। यहाँ पर आप लोग का नाइन नंबर क्वेश्चन को देख सकते हैं, मनुष्य दो डॉट के विद्युत प्रघात धाराओं पर अधिक संवेद यानी अनुसुरक्षित है, क्यों? यहाँ पर हर्ट्स पूछा गया है, नाइन का जो होगा वो आप लोग का डी होगा, यानी पचास हर्ट्स हो जाएगा, ठीक है, ये भी 2021 में क्वेश्चन पूछा गया है। दस नंबर क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे, निषेधात्मक संकेत की पृष्ठभूमि का रंग डॉट डॉट होता है और इसका आकार डॉट डॉट होता है, यानी आप लोग का निषेधात्मक होता है और भी रंग होते हैं जो कि आप लोग को ये अच्छा से याद, चेतावनी चिन्ह जिसको कहा जाता है, ये आप लोग को अच्छा से समझ के आप लोग को जाना होगा, क्या है कि एक, एक, एक क्वेश्चन तो आता ही आता है, कोई भी एग्ज़ाम दो इसमें एक, एक, एक क्वेश्चन आता है। पूछता यदि रंग या पट्टी पूछेगा, उसके ब्लैक के अंदर का रंग क्या होता है, उसका क्रॉस क्या होता है, ये सब क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो टेन का आंसर जो होगा वो आप लोग का राइट होगा, सफ़ेद होता है, ठीक है, सफ़ेद होता है पृष्ठभूमि और इसका आकार होता है वृत्ताकार होता है, ये आप लोग ध्यान में रखना। चलिए हम लोग नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन करेंगे। चित्र में दिखाए गए चेतावनी चिन्ह की पहचान करें। तो आप लोग का ये क्या होने वाला है ग्यारह का, तो आप लोग का ये होगा लेजर रेडिएशन होता है। और इस क्वेश्चन ये रिपीटेड क्वेश्चन है, यानी आप लोग का 2021 में तो आया ही है, 2022 में भी आया है, 2018 में भी क्वेश्चन ये आया है, ठीक है। तो ये आप लोग ध्यान में रखना, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बारह नंबर क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं, जो कि यहाँ पर आधार वर्ग में चेतावनी चिन्ह के पृष्ठभूमि का रंग क्या है। देखो यहाँ फिर आप लोग का एचपी हरियाणा का तरफ से हरियाणा एसएससी में इलेक्ट्रीशियन का पूछा 2021 में, और वो यूपीपीसीएल में ही पूछा। यानी आप लोग का चेतावनी चिन्ह यानी साइन जो होता है वो आप लोग का पूछता ही पूछता है एक क्वेश्चन, तो आप लोग को याद करके जाना होगा। बारह का जो होगा वो आप लोग का पीला होगा, यानी राइट आंसर जो होगा वो पीला होगा, ठीक है। चलिए हम लोग अब तेरह नंबर क्वेश्चन करेंगे। यहाँ पर पीने का पानी, पुरुष शौचालय, प्राथमिक उपचार के साइन बोर्ड किस उदाहरण है। देखो यहाँ पर फिर क्वेश्चन पूछ दिया, ये एमपी में पूछा एक, फिर हरियाणा में पूछा, फिर यूपी में पूछा, यानी आप लोग का क्वेश्चन हमेशा ये पूछता ही पूछता है कोई भी चीज़ में साइन का, ठीक है। तो तेरह का आंसर जो राइट होगा वो आप लोग का सी होगा, यानी सूचनात्मक संकेत होता है, यानी सूचना वाला होता है, ठीक है, सूचना देने वाला। तो राइट आंसर आप लोग का सी हो जाएगा। यहाँ पर चौदह नंबर क्वेश्चन, आपातकालीन स्थिति के लिए सभी स्टेशनों पर कौन सी पेटी रखी जानी चाहिए। चौदह का जो आंसर होगा वो आप लोग का प्राथमिक उपचार पेटी जो होता है, यानी आप लोग का प्राथमिक उपचार की यानी जो चोट वोट लग जाता है उसमें कीट होता है, मलहम पट्टी ये सब होता है, तो ये आप लोग का रखनी चाहिए प्राथमिक स्टेशनों पर हर स्थिति में, ठीक, आपातकालीन स्थिति में। तो राइट आंसर आप लोग का बी होगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है पंद्रह, कार्डियो पल्मोनरी रिसेप्रेक्शन यानी सीपीआर और हाइपोक्सिया पुनर्जीवन का पहला चरण क्या है। यानी पंद्रह का आप लोग का राइट आंसर जो होगा वो छाती के जोर से दबना आंसर हो जाएगा। ये आप लोगों का 2022 में पूछा गया हरियाणा पीए में। अच्छा क्वेश्चन है, हो सकता है पूछा गया क्वेश्चन ये। यहाँ पर आप लोग का सोलह नंबर क्वेश्चन है, मानव शरीर पर मानव शरीर पर विद्युत प्रघात का परिमाण डॉट डॉट पर निर्भर करता है। तो आप लोग का सोलह का जो होगा राइट वो आप लोग का डी आंसर हो जाएगा, यानी मनुष्य शरीर में प्रभावित धारा जो होते हैं उस पर निर्भर करता है, ठीक है, कि कितना आप लोग का दिया जा रहा है, कितना सहनशीलता इंसान में है, ठीक है। अगर पाँच मिली एम्पियर तक दिया जाता है तो सहनशीलता यानी सुरक्षित होता है, सुरक्षित होता है वो इंसान। अगर आप बीस एम मिली एम्पियर तक आप पढ़ाई करते हैं तो वो झटका महसूस या मांसपेशियों में संकुचन यानी जलन महसूस होने लगता है।
अगर आप लोग 50 मिली एम्पियर तक उसको दे दे तो हृदय घात होता है, यानी हार्ट अटैक हो जाता है। अगर 1000 मिली एम्पियर या 1 एम्पियर दे दोगे तो वो इंसान मर जाता है। तो ये आप लोग ध्यान में रख सकते हो, ठीक है, या लिख लेना। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है ये हम लोग देखेंगे कि कृत्रिम श्वसन यंत्र के रबर वाल्व को कितने समय में कम से कम एक बार संचालित किया जाना चाहिए। ये आप लोग का क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है जो आप लोग को करना चाहिए। 17 का आप लोग का होगा राइट, 15 से 20 मिनट तक आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। हम लोग अब करेंगे क्वेश्चन 18 का, क्या प्रभाव होता है यदि व्यक्ति को 20 मिली एम्पियर धारा का प्रघात लगता है। अभी हम जस्ट करवाएं, तीनों चारों का हम बताएं, ठीक है, तो उसके हिसाब से आप लोग बता भी सकते हो। चलिए हम ऐसे बता देते हैं। 18 का आप लोग का क्या होगा, वो आप लोग का दर्दनाक प्रघात होता है, ठीक है, तो बी आंसर आप लोग का जो होगा वो राइट आंसर हो जाएगा। हम लोग अब 19 नंबर क्वेश्चन करने वाले हैं, ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये आप लोग का आज का लास्ट क्वेश्चन है। कल जो सेफ्टी का करवाएंगे वो लास्ट वीडियो सेफ्टी का रहेगा, उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर हम लोग करेंगे। यहाँ पर आप लोग का नाइन उन्नीस नंबर क्वेश्चन, लीकेज विद्युत धारा की कितनी मात्रा छाती छाती से गुजरने के बाद मनुष्य की श्वसन क्रिया को रोक सकती है। तो यहाँ पर राइट आंसर जो होगा वो 19 का सी, यानी 20 एम्पियर से आप लोग जान देते हो और 50 एम्पियर तक, तो वो प्रॉब्लम होती है, मनुष्य की श्वसन क्रिया को रोक सकती है। यानी राइट आंसर आप लोग का क्या होगा, वो आप लोग का सी आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो अभी तक के लिए हम लोग उन्नीस नंबर उन्नीस क्वेश्चन तक करेंगे। आगे हम लोग जो करने वाले हैं वो हम लोग 41 तक, यानी अब हम लोग करेंगे 20 से लेकर 41 तक करने वाले हैं क्वेश्चन। कल सेफ्टी का ही करेंगे। I hope आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा हो, ठीक है, और समझ में भी आया हो। नया नया क्वेश्चन आप लोग को मिलने वाला है। सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर भी कर दीजिएगा। जो लोग नए हैं बाद में देख रहे हैं, प्ले लिस्ट आप लोग का बन जाएगा, वहाँ से आप लोग देख लोगे, वहाँ BSPHCL के नाम से आप लोग का बन जाएगा। Thank you for watching.